जल्द से जल्द मौत की सजा नहीं मिली तो याद रखना यही जिहादी तुम्हारा मुंह बंद करने में ना पीछे नहीं हटेगा। बीच रोड पे उस मासूम बच्चे का जैसा वत हुआ ना, वैसा इसको दिखाएंगे। हजारों की तादाद में तो तुम थे, तुम तो पकड़े होंगे ना। ऐसा सुना भी है कि किसी एक को पकड़े हैं तुमने, ठीक है, उसकी वीडियो बता दो। जैसे तुम दुकानें तोड़ रहे हो वैसे पत्थर मारने की उसकी वीडियो दिखाओ। जैसे तुम एक रिक्शा वाले को नाम पूछ के मार रहे थे, वैसे उस पत्थर मारने वाले की वीडियो दिखाओ। हाँ, जैसे तुमने हमारे इस्लाम के झंडे को, मुसलमान के वक्कार को जैसे तुमने गटर में फेंका, पैरों तले रौंदा कानून के सामने, वैसे एक वीडियो उस पत्थरबाज की दिखाओ। धारावी मेरा होम ग्राउंड है। 92 के दंगे देखे तो 26 जुलाई के अंदर है ना, झोपड़पट्टियों में हिंदू मुसलमान के घरों में पानी भरता हुआ देखा है। कोई गांडू नेता काम नहीं आता है, खाली हाथ जोड़ता है और वो क्रांतिवीर की तरह वो आके बोलता है कि हम तुम्हारा सब करेगा। मर्डर होने के बाद, प्रेशर में आने के बाद अगर कोई नेता उस गरीब माँ के घर पे जाके ये बोलता है कि माँ मैं तेरे साथ हूँ, तो ये श्रद्धांजलि नहीं है।
मैं आरिफ अजीज़, आप लोग देख रहे हैं Mumbai Breaking News। धारावी में अरविंद की मौत के बाद कुछ लोगों ने मौत का फ़ायदा उठाया, उस, उसे मौका बनाया और हिंदू मुसलमान को लड़ाने की कोई कोशिश वहाँ पर नहीं छोड़ी जा रही है। इस मामले में बात करने के लिए नदीम खान हमारे साथ मौजूद है, आइए उनसे बात करेंगे। नदीम भाई, जैसे आपने देखा धारावी में अरविंद एक मासूम को बेमतलब मारा गया, लेकिन उसकी मौत को कुछ लोग मौका बना रहे हैं हिंदू और मुसलमान को आपस में लड़ाने के लिए।
सबसे पहले बात, जो बच्चा मरा और जिस बच्चे की हत्या हुई, उसकी माँ को, उसके घर परिवार को मैं अपनी तरफ से श्रद्धांजलि देना चाहता हूँ और उनको हिम्मत देने की ये कोशिश करता हूँ कि उनके दिलों की अल्लाह उनको सब्र दे, उनको ईश्वर सब्र दे। और जिसने उसकी हत्या की <clears throat> उस कातिल को माँ टेंशन लेना नहीं, हम है। जो लोग तुम्हें आके बहका रहे हैं ना कि ये मुसलमान जिहादी मारे, अगर उसे ये न्याय नहीं दिला पाए तो तेरा ये बेटा धारावी का बीच रोड पे उसे तु-, तेरे सामने तुझे न्याय देगा, चाहे उसके लिए मुझे जेल क्यों ना जानी पड़े। कोई बोल बचन नहीं दे रहा हूं, सुन लो। जो तुमने जिहादी वर्ड यूज किया है ना, जिहादी का मतलब क्या होता है मालूम है? लोगों की मदद करना, गुनहगार को उनके अंजाम तक पहुंचाना और गरीबों के साथ खड़े रहना। तो माँ गरीब है, और अगर उसको इंसाफ दिलाना तुम लोग की नज़र में जियादी है तो मैं हूँ जियादी, मैं जियाद करूंगा। अगर कानून से उसे फांसी की सज़ा नहीं मिली और फास्ट ट्रैक में उसे जल्द से जल्द मौत की सज़ा नहीं मिली, तो याद रखना यही जिहादी तुम्हारा मुंह बंद करने में ना पीछे नहीं हटेगा। बीच रोड पे उस मासूम बच्चे का जैसा वत हुआ ना, वैसा इसको दिखाएंगे, दिखाएंगे। टेंशन मत लो। जितनी तोहमतें तुमको मुसलमान के नाम पर बांधना है ना, जितने राजनीति तुमको मुसलमानों के नाम पर करना है ना, कर लो।
जैसे कि नदीम भाई, वहाँ पर अभी अरविंद की एक मासूम की मौत का मौका बना के कुछ राजनेता अपनी रोटियां सेक रहे और वहाँ पर धारावी का जो माहौल था बिगाड़ने पे तुले। अरविंद की जिस वक्त अंतिम यात्रा जा रही थी तो कुछ लोगों ने एकाएक लोगों को मारना शुरू कर दिया, तोड़फोड़ करना शुरू कर दिया। तो किसी ने इस बात को बोला कि अ-, अ-, अरविंद की जो अंतिम यात्रा जा रही है उस पर पत्थरबाजी की, लेकिन ऐसा किसी कोई वीडियो नहीं मिला, ऐसा कुछ नहीं मिला, लेकिन लोगों ने वहाँ पर मारा।
देखिए, अगर वहाँ के लोगों को मारना ही होता पत्थर तो धारावी पाँच से दस लाख मुसलमानों की आबादी है, दो चार लोग क्यों मारते? और अगर ऐसा किसी ने किया है उसके पार्थिव शरीर पर या उनकी रैलियों पे किसी ने पत्थर मारा है तो कानून उसको पकड़ा होगा ना, कानून पकड़ के उसको सजा देगी। हजारों की तादाद में तो तुम थे, तुम तो पकड़े होंगे ना। ऐसा सुना भी है कि किसी एक को पकड़े हैं तुमने, ठीक है, उसकी वीडियो बता दो। जैसे तुम दुकानें तोड़ रहे हो वैसे पत्थर मारने की उसकी वीडियो दिखाओ। जैसे तुम एक रिक्शा वाले को नाम पूछ के मार रहे थे वैसे उस पत्थर मारने वाले की वीडियो दिखाओ। हाँ, जैसे तुमने हमारे इस्लाम के झंडे को, मुसलमान के वक्कार को जैसे तुमने गटर में फेंका, पैरों तले रौंदा कानून के सामने, वैसे एक वीडियो उस पत्थरबाज की दिखाओ। नहीं होगी ना, क्योंकि तुम्हारे को है ना सिर्फ और सिर्फ धर्म के नाम पर लोगों का वध करना, कत्ल करना, ये तुम्हारी आदत हो गई है। तुम्हारे राजनेताओं को खुश करना तुम्हारी आदत हो गई है। तुम जैसे ही गुलाम थे अंग्रेजों के, जो हमारे देश के पंजाब से लेकर के हिंदू भाइयों से लेकर के मुसलमान भाइयों को तुम लोगों ने सूली पर चढ़ा दिया आज़ादी के वक्त, और वो थे गुलाम अंग्रेजों के। आज तुम गुलाम हो नेताओं के, उनके हड्डियों के, उनके फेंके हुए टुकड़ों के।
जैसे कि नदीम भाई देखे जाए तो धारावी में जो क्राइम रेट है वो दिन ब दिन बढ़ता चला जा रहा है। जैसे कि उस मासूम, मासूम अरविंद की हत्या पुलिस के दो कांस्टेबल होने के सामने की गई, तो क्या पुलिस का जो डर है वो धारावी के लोगों को नहीं है अब?
क्राइम रेट नहीं बढ़ रहा है, नशे का रेट बढ़ रहा है। साफ बोलो ना। देखो, अगर एमडी, चरस, गांजा, एल एस डी, फिर तुम्हारा एक बटन आता है, क्या बोलते हैं उसको, नाइट्रोवेंटन, ये सब ये सब अगर तुम बंद कराने में कामयाब नहीं हुए तो ऐसी रोज एक माँ अपने बच्चे को खोएगी और ऐसे रोज दंगे होंगे। तो सबसे पहले क्राइम रेट गिराना है तो उन नशे के व्यापारियों को अंदर डालो, क्राइम रेट खुद ब खुद गिर जाएगा। क्राइम है ना भाई, हर जगह है। तुम बात को समझ रहे क्या? रोज एक मरते, मुसलमान भी पहले मारे जाते थे धारावी के अंदर, हिंदू लोग ही मार देते थे, लेकिन मारने में हिंदू के साथ में कई मुसलमान नंबरकारी बने। तो इसका मतलब है क्या वो हिंदू मुसलमान का दंगा हो गया? ये आजकल का ट्रेंड हो गया है, ट्रेंड। चार महीने बाद इलेक्शन है, पुलिस के ऊपर प्रेशर दे देने का, पुलिस को दबा देने का, ए तुमची वर्दी जानार, वो बेचारा पुलिस क्या करेगा? प्रेशर है ना राजनेताओं का, इतना राजनेताओं का प्रेशर है ना, अगर दिखाना ही है ना तुम लोगों को तो आओ मैदान में। इस गरीब कांस्टेबल लोग के ऊपर क्या दोष दिखाते हो? मानता हो कि पुलिस किसी के बाप से नहीं डरती, पुलिस के सामने जो कत्ल हुआ उनके सामने तो तुमने रिक्शे ड्राइवर को मारा, हमारे इस्लाम के झंडे को फेंका। हाँ, तुम भी नहले पे दहला करते हो। अपने आप को पहले तुम सुधारो। और कितनी धमकियां दोगे तुम? सुना है कि मुंबई टीवी के अफजल शेख को भी बहुत बड़ी धमकी दी तुमने और अभी तक उसे इंसाफ नहीं मिला। ऐसा ही होता है, अफजल शेख है ना, अगर वो कोई रवि किशन होता था तो अभी तक का वो आरोपी मुसलमान अंदर रिमांड पे कलकत्ता घोड़ी खाता खा रहा होता, कलकत्ता घोड़े और टायर में डाल के मार रहे होते उसको। वो मुसलमान है ना बच्चा, तुम्हारे तक सच्चाई अपनी जान हथेली पे लेके पहुंचता है न्यूज़ देने के लिए। पुलिस से निवेदन करता हूं कि जल्द से जल्द national security and anti corruption crime preventive brigade, human rights, पूरी टीम अफजल शेख मुंबई टीवी के साथ है और मेरे साथ जुड़े युवा अफजल शेख के साथ है। अगर अफजल शेख को इंसाफ नहीं मिला तो शायद पुलिस स्टेशन के बाहर अगर जो धरना होगा तो नदीम खान उसके साथ होगा।
जैसे कि देखा गया कि धारावी में नेताओं ने कुछ ज़्यादा ही आतंक मचा रहा है, तो ऐसे कौन से नेता है जो अलग-अलग नाम है सबके, आप भी जानते हो अच्छी तरह से, अलग-अलग नाम है सबके।
नाम तो बताओ किसी नेता का, क्या नाम है? तो सुनो एक बात, एक मेरी बात
नहीं नहीं नहीं, पहले बात सुनिए, सबके नाम अलग-अलग है, लेकिन हमसे ज़्यादा आप जानते हो कि धारावी आपका होम ग्राउंड है।
भाई, मेरा होम ग्राउंड है, सुनिए, धारावी मेरा होम ग्राउंड है। 92 के दंगे देखे तो 26 जुलाई के अंदर है ना, झोपड़पट्टियों में हिंदू मुसलमान के घरों में पानी भरता हुआ देखा है। कोई गांडू नेता काम नहीं आता है, खाली हाथ जोड़ता है और वो क्रांतिवीर की तरह वो आके बोलता है कि हम तुम्हारा सब करेगा, साला हमने तुमको वोट देके जिताया। कितने नेताओं को दिखाऊं मैं, कितने नेताओं को दिखाऊं?
मर्डर होने के बाद, प्रेशर में आने के बाद अगर कोई नेता उस गरीब माँ के घर पे जाके ये बोलता है कि माँ मैं तेरे साथ हूँ, तो ये श्रद्धांजलि नहीं है। वही पुलिस स्टेशन जाने का, वही कोर्ट जाने का और बोलने का तीन महीने में रिजल्ट चाहिए, फोर्टी दिन के फोर्टी डेज में ना चार्जशीट चाहिए, सिक्सटी डेज में फांसी का फंदा, कसाब की तरह रखने का नहीं। उसको आतंकवादी बोले ना तो आतंकवादी की मौत देने का, मारा ना एक बच्चे को, पॉलिटिक्स नहीं करने का। और वो नेता लोग की जो तुम बात कर रहे हैं ना, देखो कैसे मालूम, ऐसे रोज नेता उभरते और रोज जाते। हम धारावी की झोपड़पट्टियों में पले बड़े, हमको मालूम है एक गटर गली तो बराबर बना नहीं पाते, नगर सेवक बन जाते तो साहब अत्ता घर ही ना है ये भाईगिरी के लिए, एमएलए बन जाते हैं तो खाली अपनी गाड़ी लेके रुआब मारने के लिए। गरीबों का दर्द कोई नेता नहीं बांटता मेरे भाई, गरीब नेता की जाके चाटता है, गरीब ना दर्द नहीं बांटता, क्योंकि गरीब नेता की चाटता है ना तो वो चटवाता है। यह आदत सुधारना होगा, यही सिस्टम साला बदली करना होएगा जनता को। मैं नदीम खान, मैं खाली मुंह से बोल बोल के बड़बड़ हो जाएगा, एक आदमी तो सुधरेगा, वो एक आदमी सुधरेगा ना तो वो एक आदमी भगत सिंह है, वो एक आदमी चंद्रशेखर आजाद है, वो एक आदमी सुभाष सिंह बोस है, और वही एक आदमी महात्मा है। देखता हूं मेरी आवाज सुन के कौन सा इंडियन खड़ा होता है इन झाड़ू छाप नेताओं के सामने। जय हिंद, जय महाराष्ट्र।
नदीम भाई, जैसे कि आपने ये सब बातें की, लेकिन अरविंद को इंसाफ दिलाने के लिए क्या करेंगे आप? क्योंकि उस बच्चे को इंसाफ मिलना चाहिए, क्योंकि बेवक्त बेवजह उस बच्चे की हत्या कर दी गई, तो उसको इंसाफ ज़रूर मिलना चाहिए।
देखिए,
उसको इंसाफ दिलाने के लिए क्या कर रहे हैं आप?
देखिए, हिंदू संगठना ने जो उसके लिए इंसाफ का रास्ता चुना है, मैं आप लोगों को कहता हूं कि गलत रास्ता चुना है। उसको इंसाफ कोर्ट से मिलेगा, कानून से मिलेगा। और इंशाअल्लाह ताला अगर मुझे इंसाफ उसको दिलाना है ना माँ को, उस माँ को और उस पीड़ित पीड़ित घर को अगर इंसाफ दिलाना है ना, तो मैं एक अच्छा एडवोकेट दूंगा और कोर्ट के अंदर फास्ट ट्रैक में केस चला करके मैं खुद फांसी की पनिशमेंट मांगूंगा, लाइफ कन्विंसिंग नहीं मांगूंगा। लाइफ कन्विंसिंग देने से ऐसे हत्यारों को है ना फिर से बढ़ावा मिलेगा। और वो नाम शकील रहने दो, जुनेद रहने दो, आरिफ रहने दो, आमिर रहने दो, कोई भी रहने दो, नदीम खान बोलते हैं ना जिहादी, नदीम खान ही इंसाफ करेगा, क्योंकि मेरा इस्लाम सिखाता है हक का साथ दो, इंसाफ करो, सच करो, हक के सिवा कोई सच नहीं होता है। मैं मुसलमान ईमान पे चलने वाला हूं, सच का साथ दूंगा, हिंदू हो या मुसलमान, इंसाफ का रास्ता एक ही है, बस।
धारावी के युवाओं के लिए, चाहे वो हिंदू हो या मुसलमान, एक ऐसा मैसेज जिससे ये जो दंगे हैं वो ना हो, किसी के दिल में नफरत ना फैले।
देखो मेरे यंगस्टर भाइयों, एक चीज़ बोलूँगा, तुम्हारी उम्र है दो पैसा घर पे ला करके अपने माँ बाप को संभालना, अपनी बीवी बच्चों को संभालना, ना कि तुम नेताओं की फेंकी गई दारू की बाटली उठाओ। उन नेताओं से दूर रहो जो तुम्हारे घर को जलाकर राख कर देते हैं। कोई बड़े अमीर का बेटा नहीं था अरविंद, किसी गरीब का ही था और आज मोहरा बन गया। वो बेचारा मरने के बाद में भी मोहरा बन गया, वो फेमस नहीं हो गया, ये राजनीति हो गया। बात समझो, ये देश तुम्हारा है। अगर तुम अपने देश से प्यार करते हो, मुंबई से प्यार करते हो, अपने धारावी से प्यार करते हो, तो अपने फैमिलीज को संभालो, एक सक्षम इंसान बन के दिखाओ। ऐसे राजनेताओं को अपने प्रभावी होने ना दो और हिंदू मुसलमान की एकता बरकरार रखो। मैं जब धारावी आऊँ ना किसी गणपति पंडाल में, तो यार मुझे अच्छा लगना चाहिए कि ये मेरा सच्चा हिंदुस्तानी है, ना मुसलमान है ना हिंदू है, ये है हिंदुस्तानी। मुझे हिंदुस्तान दिखना चाहिए, ना कि मुझे अफगानिस्तान का बम ब्लास्ट दिखना चाहिए और ना ही पाकिस्तान की तरह देशद्रोही दिखना चाहिए। मुझे हिंदुस्तानी दिखना चाहिए। सुधर जाओ मेरे भाई, अपने आप को संभालो। जय हिंद, जय महाराष्ट्र।
तो देखा नदीम भाई ने लोगों से ये अपील की है कि जो ये एक मासूम बच्चे की मौत को जो नेता मौका बनाकर लोगों के दिल में, यंगस्टर के दिमाग में एक ऐसी छवि पैदा करने की कोशिश कर रहे जिससे मुंबई का माहौल, देश का माहौल ख़राब हो सकता है। तो नदीम भाई ने इस बारे में लोगों से अपील की है कि अरविंद को तो इंसाफ ज़रूर मिलेगा, अगर कोई और नहीं तो नदीम भाई खुद खड़े रहेंगे और बाकी लोग अरविंद को इंसाफ ज़रूर मिलना चाहिए। जिन लोगों ने उसकी हत्या की है उन्हें फांसी मिलना चाहिए। लेकिन आने वाले वक्त में जो नेता युवाओं के दिमाग में एक ऐसी चीज़ भर रहे हैं जिससे मुंबई और देश का माहौल ख़राब होता, तो युवाओं को इसमें समझने की ज़रूरत है कि वो ऐसे नेताओं के भड़काने पे ना जाए, अपना धारावी को संभाले।
एक बात, धारावी के मुसलमानों को जो जिहादी बोलते हुए जा रहे हो ना तुम, याद रखो, धारावी का कोई मुसलमान उस हत्यारे के साथ नहीं है। अपने टोन को सुधारो, सुधारो। पाँच दस लाख मुसलमान की आबादी है, किसी ने उसका समर्थन नहीं किया, सब अपने काम धंधे पे लगे। उन मुसलमानों को मत उकसाओ, ये शहर जल जाएगा, संभल के रहो।
तो नदीम भाई का साफ ये कहना है कि धारावी में उन हत्यारों के साथ कोई मुसलमान नहीं है, सभी अरविंद के साथ खड़े हैं, क्योंकि उनकी उसकी बेमतलब बेमौके पर उसकी हत्या कर दी गई। एक मासूम ने अपनी ज़िंदगी खो दिया, एक माँ ने अपना बेटा, एक बहन ने अपना भाई खो दिया। तो अरविंद के साथ सभी है, लेकिन कुछ लोग अरविंद की मौत को मौका बना के अपनी रोटियां भुनाने के चक्कर में है। तो ऐसे नेताओं की ना सुने और अपने देश और अपने धारावी में आग लगने से बचा लीजिए। आमिर के साथ आरिफ अजीज़, मुंबई ब्रेकिंग न्यूज़ से।